नमस्कार, flowers in kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज हम बात करेंगे पौधों में पानी डालने के बारे में कि विंटर में हमें पौधों में पानी किस तरीके से डालना है, किस प्लांट को कितनी रिक्वायरमेंट होती है और किन प्लांट्स को हमें रोज़ चेक करना है कि पानी देना है या नहीं देना है। तो देखिए, छोटी सी हार्वेस्टिंग मेरी छोटी सी बेटी कर रही है और जो टोमेटो रेड हो गए हैं आज मैं उन्हें निकाल लूँगी। तो आप हार्वेस्टिंग भी देखते जाइए, हार्वेस्टिंग को एंजॉय कीजिए। और हमारे फैमिली में यूज़ होने के इतने तो टोमेटो हम ग्रो कर ही लेते हैं। टेरेस गार्डन में ज़्यादा वेजिटेबल, एक्स्ट्रा वेजिटेबल ग्रो करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि मुझे फैमिली भी देखना होती है और अगर मुझे सिर्फ गार्डनिंग का ही काम करना हो तो मैं बिल्कुल आस पड़ोस में देने सब, इतनी सब्ज़ी भी मैं ग्रो कर सकती हूँ, लेकिन टाइम का फ़र्क पड़ता है। तो अभी मैं विंटर सीजन सीड्स भी लगाने वाली हूँ, तो उसके वीडियो भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको एक साथ बता दी। तो टोमेटो की हार्वेस्टिंग, जो थोड़े से भी रेड टोमेटो है वो भी मैंने हार्वेस्ट कर लिए हैं और एक ये स्ट्रॉबेरी भी हार्वेस्टिंग कर ली है क्योंकि बीच में ये फल काले पड़ने लगे थे तो मल्चिंग की वजह से देखिए थोड़ा सा इस पर असर हुआ है। तो खूबसूरत फ्लावर्स देखते जाइए और मैं आपको बताती जाती हूँ। सबसे पहले हम वेजिटेबल की बात करते हैं, जैसे टोमेटो है तो टोमेटो के जो प्लांट्स हैं ये काफ़ी इनकी रूट्स हैवी होती है, हैवी फीडर होते हैं तो इनकी रूट्स भी काफ़ी हैवी होती है, तो इनको रोज़ थोड़े थोड़े पानी की ज़रूरत होती है। अगर ज़्यादा भी ओवर वाटरिंग भी नहीं होना चाहिए, लेकिन थोड़े पानी की ज़रूरत तो इन्हें होती ही है। जैसे फ्लावरिंग प्लांट है, बोगनवेलिया है, तो बोगनवेलिया एक तरीके से ये भी एक हैवी फीडर ही है, इसकी भी रूट्स बहुत हैवी होती है, बहुत अंदर तक जाती है, तो उसमें भी आपको थोड़ा थोड़ा पानी रोज़ नहीं देना है, एक दिन छोड़ के एक दिन, लेकिन देना ज़रूर है। ये समर फ्लावरिंग प्लांट है तो ये फ़िलहाल अभी भी फ्लावरिंग कर रहा है मेरे यहाँ पर। और रोजेज़ हैं, रोजेज़ को भी चेक करके पानी दीजिए मिट्टी में, क्योंकि ओस गिरती है तो सुबह सुबह मिट्टी थोड़ी गीली होती तो हमें लगता है कि पानी है अभी, लेकिन जब थोड़ी देर बाद आप दो तीन घंटे बाद आप ऊपर आके छत पे देखेंगे तो वो पॉट सूखा हुआ दिखता है, क्योंकि वो ऊपर की लेयर गीली होती ना कि अंदर से मिट्टी गीली होती। तो इस चीज़ का भी आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। पॉट को सबसे पहली बात, पॉट को चेक करके पानी दें। बिल्कुल एक इंच आप चेक करें मिट्टी को कि ऊपर ऊपर से ही गीली है या अंदर से भी गीली है, क्योंकि ओस की वजह से ऊपर से गीली हो जाती है लेकिन अंदर से बहुत कम गीली हो पाती है। तो इस चीज़ का भी आपको पूरा ध्यान रखना है। कुछ फ्लावरिंग प्लांट ऐसे हैं जिनमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। देख, मेरे पास कुछ रोजेज ऐसे हैं जिनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती और कुछ रोजेज ऐसे हैं जिनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहली बात, मिट्टी को चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है विंटर में, वरना अगर आप बोलेंगे थोड़ा सा डाल देती हूँ सूख न जाए तो उस वजह से प्लांट मर भी सकता है, लेकिन अगर आपने उसे छोड़ दिया तो उस वजह से आपका प्लांट सूख भी सकता है। तो एक चीज़ और है, या तो सुबह सुबह जल्दी पानी डालें और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो फिर आप 10 बजे 9-10 बजे के आसपास उसमें पानी डालें, ताकि अगर वो ओस से गीली हुई मिट्टी होगी सूखी तो वो थोड़ी देर बाद अपने आप ही सूखने, सूखी हुई नज़र आने लग जाएगी। और अगर नहीं तो फिर वो गीली नज़र आने गीली ही रहेगी दस बजे तक भी, सूखी नहीं रहेगी। तो पॉट को देख करके आप पानी डालिए। विंटर प्लांट है या समर प्लांट है, ये भी चेक कीजिए। तो इसी तरीके से आपको अपने प्लांट्स में पानी देना है। कलांचों में बहुत कम पानी देना है और मिट्टी को चेक करके पानी देना है। बहुत ही ज़्यादा आपको ध्यान रखना है। जैसे बड़े प्लांट है तो उनको पानी की ज़रूरत ज़्यादा होती है, ये भी चेक कीजिए आप। आप अपने प्लांट को एब्जॉर्व कीजिए कि वो एक दिन में कितना पानी सोख रहा है। तो हर चीज़ को आपको ध्यान रखना है। गुड़हल पे मैंने कल वीडियो अपलोड किया था, वो ज़रूर देखिएगा। और आई होप आज को, आज का ये वीडियो आपको मेरा पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और कोई जानकारी जान चाहते हैं आप तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। किसी भी प्लांट के बारे में जानकारी आप मुझसे ले सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।